Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपको मेरे marigold के कटिंग को शेयर करूंगी, जो इस तरह से बिल्कुल फ्लावरिंग कर रहा है, और साथ ही साथ मेरे DIY seedling tray को भी दिखाऊंगी, किस तरह से मैं सीडलिंग ग्रो कर रही हूँ उसे भी दिखाऊंगी। और देखिए, ये दो दिन पहले यहाँ पे अचानक से काफ़ी भारी हैवी रेनफॉल हुआ था, तो इसी की वजह से ये जो है marigold के ये प्लांट जो है बिल्कुल देखिए इस तरह से नीचे झुक सा गया है। ये desi marigold है तो इसका हाइट भी थोड़ा सा ऊंचा जाता है, जिसका वजह से जो हैवी रेनफॉल का वजह से जो इस तरह से नीचे ये देखिए इस तरह से बैंड हो गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अभी तक कोई भी विंटर प्लांट नहीं लगाया है, जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो पर भी बताया था। अभी तक हमारे यहाँ के नर्सरी पर जो है कोई भी विंटर प्लांट नहीं पहुँचा है, तो शायद इस साल नहीं पहुँचेगा, नहीं आएगा विंटर प्लांट। पिछले वीडियो पर मैंने दिखाया था सिर्फ एक ही नर्सरी पर विंटर प्लांट की तैयारी की जा रही है थोड़ी बहुत। और ये जो marigold का प्लांट आप देख रहे हो फ्रेंड्स, ये मेरे ही अपने घर के marigold का प्लांट पिछले साल का था, उगा हुआ था, तो उसी को मैंने कटिंग करके लगाया था। फ्रेंड्स, मैंने इसे किस तरह से कटिंग किया उसका वीडियो मैंने आपको ऑलरेडी शेयर कर रखा है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप चाहो तो चेक कर सकते हो।
मैं अक्सर यूट्यूब पर देखती हूँ बहुत सारे गार्डनर्स अभी विंटर प्लांट के शॉपिंग कर रहे हैं, नर्सरी विज़िट करते हैं, बहुत प्यारे प्यारे प्लांट घर लेके आते हैं। फ्रेंड्स, मेरा भी मन करता है कि मैं भी विंटर प्लांट्स के बहुत सारे विंटर प्लांट्स के शॉपिंग करूं, नर्सरी विज़िट करूं, सुंदर सुंदर फ्लावर्स वाले, फ्लावरिंग वाले प्लांट घर लेके आऊं। पर क्या करूं फ्रेंड्स, इस साल जो है एक तो लॉकडाउन की वजह से और हमारे एरिया पर हैवी रेनफॉल होने की वजह से, लॉन्ग टाइम तक हैवी रेनफॉल होने की वजह से यहाँ के नर्सरी पर जो है विंटर प्लांट बिल्कुल ही नहीं मिल रहा है। अगस्त के महीने से ही मैं नर्सरी वाले को पूछ रही हूँ कि भैया कब तक विंटर प्लांट आएंगे। वही लोग यही कहते रहे कि मैडम पंद्रह दिन बाद आएंगे, मैडम बीस दिन बाद आएंगे, थोड़ा सा वेट कर लो। तो फाइनली मुझे पता चला कि अब विंटर प्लांट नहीं आ रहे हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं ऑनलाइन से ही सीड्स परचेज़ करके घर पर ही सैपलिंग तैयार करूं। ज़्यादातर वेबसाइट हमारे एरिया पर सीड्स डिलीवर नहीं कर रहे हैं, तो मैंने जितना भी सीड्स परचेज़ किया है वो अमेज़ोन से ही परचेज़ किया है। तो चलिए अब मैं आपको मेरे सीडलिंग के पास ले चलती हूँ।
ये देखिए, ये सब मेरे वेस्ट मटेरियल से बनाया हुआ DIY seedling tray है। और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, ये सभी सीड्स को जो है मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किया है। कुछ सीड्स का रिज़ल्ट बहुत अच्छा रहा तो कुछ सीड्स का एवरेज, तो कुछ सीड्स का रिज़ल्ट बिल्कुल ज़ीरो रहा। तो चलिए सभी seedling tray को जो है मैं आपको एक एक करके दिखाती हूँ।
सबसे पहले तो मैं ये वाला DIY seedling tray को दिखाना चाहती हूँ आप लोगों को। ये वेस्ट कोल्ड ड्रिंक्स के बोतल से मैंने बनाया है। इसे बनाने के लिए मैंने मार्कर के मदद से पहले लाइन खींची, जिस शेप में आप देख रहे हो उसी शेप में मैंने लाइन खींचा। फिर जो है कटर के मदद से उस लाइन को मैंने कटर के कटर से काटा और ड्रेनेज होल के लिए मैंने पतला सा लोहे को गर्म करके नीचे छेद कर दिया। तो इस तरह से मैंने इस DIY seedling tray को बनाया। और जैसे कि आप देख रहे हो राइट हैंड साइड पर मैंने लगाया है ये अफ्रीकन marigold और सीड्स के पैकेट को ही मैंने इस तरह से काट करके उस पर डेट लिख दिया ताकि मुझे डेट याद रहे। और लेफ़्ट हैंड साइड पर मैंने लगाया है ये बर्बिना का सीड्स। ये सब जो, ये सब सीड्स जो है सात से लेके आठ दिन का है, जैसे कि आप देख रहे हो। और रिज़ल्ट की मैं बात करूँ तो इसमें मुझे 80 परसेंट रिज़ल्ट मिला है, ये देखिए। और मेरा नेक्स्ट seedling tray है ये ये प्लास्टिक के वेस्ट कंटेनर है। मैंने इसे लोहे को गर्म करके ड्रेनेज होल बनाया है। और ये कैलेंडुला का सीडलिंग है, ये देखिए नीचे ड्रेनेज होल मैंने कर रखा है चार से लेके पाँच तक। और मुझे इसे लगाया हुआ देख करके बताती हूँ, याद नहीं है। हाँ, मुझे इसे लगाया हुआ एक सप्ताह हो रहा है फ्रेंड्स। ये कैलेंडुला का सीडलिंग है और रिज़ल्ट की मैं बात करूँ तो इसमें मुझे 50 परसेंट रिज़ल्ट मिला है, इतना कोई ख़ास रिज़ल्ट नहीं मिला। फिर भी कोई बात नहीं, something is better than nothing, कुछ नहीं होने से तो कुछ होना ही बेहतर है। और नेक्स्ट मेरा ये है, ये देखिए ये सीडलिंग है ये। और इस seedling tray को मैंने वेस्ट कंटेनर में ही बनाया है प्लास्टिक के। ये कोई भी बेकरी में कुकीज़ मिलता है इस तरह के कंटेनर में, इस पर भी मैंने ड्रेनेज हॉल चार से लेके पाँच तक ड्रेनेज हॉल बना दिया है। और ये कैल का सीडलिंग है फ्रेंड्स, जो पत्ता गोभी की तरह दिखता है, बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है ये। इसमें मुझे काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट 95 परसेंट रिज़ल्ट मिला था, पर तेज़ बारिश की वजह से, हालांकि मैंने इसे शेड एरिया पर ही रखा था, पर तेज़ बारिश की कुछ बूंदा बांदी की वजह से इसका कुछ सीडलिंग ख़राब हो गया। और ये देखिए ये भी कैल के ही seedlings है, इसमें भी तेज़ बारिश की बूंदा बांदी पड़ने की वजह से कुछ सीडलिंग ख़राब हो गए हैं। और ये प्लास्टिक के वेस्ट कंटेनर के ये ऊपर वाला हिस्सा है, इस पर भी मैंने चार से लेके पाँच तक ड्रेनेज होल कर रखा है। नेक्स्ट seedling tray है मेरा ये ओल्ड प्लास्टिक पॉट, ये डहलिया का सीडलिंग है। यहाँ पर मैंने कुछ डिज़ाइन भी कर रखा है। ये ब्लैक प्लेन पॉट था प्लास्टिक के, और यहाँ से यहाँ तक मैंने पुराने सूखे हुए पत्ते को भर रखा है।
क्योंकि सीडलिंग का रूट्स इतना डीप नहीं जाता तो मैंने आधे से ज़्यादा सूखे हुए पत्ते को भर दिया ताकि वो सड़ने पर खाद का भी काम करे। ये डहलिया का सीडलिंग है, मुझे इसे लगाया हुआ तीन दिन हो रहा है और रिज़ल्ट की मैं बात करूँ तो मुझे इसमें फोर्टी परसेंट रिज़ल्ट मिला है।
इतना कोई ख़ास रिज़ल्ट देखने को नहीं मिला।
seedling tray के लिए मैं कोई ख़ास खर्च नहीं करती, कोई भी वेस्ट चीज़ को मैं seedling tray बना देती हूँ क्योंकि ये कुछ दिनों के लिए ही होती है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे दो seedling tray है, इसे भी मैंने जो है प्लास्टिक के बोतल को इस तरह से काट करके मैंने बनाया था। और ये मेरा आइस फ्लावर है, मुझे इसे लगाया हुआ पंद्रह दिन हो रहा है और इस पर मुझे बिल्कुल कुछ भी रिज़ल्ट देखने को नहीं मिला है। ये देखिए, ये है आइस फ्लावर। और मेरा दूसरा वाला ये है, ये है पॉपी कैलिफोर्निया, जो कि मेरा बहुत ही फेवरेट फ्लावर है। मुझे इस पर भी बिल्कुल रिज़ल्ट देखने को नहीं मिला। और एक बात बताना भूल गई, seeds germination के लिए मैं सॉइल मिक्सचर लेती हूँ 50 परसेंट सूखे हुए गोबर खाद और 50 परसेंट सैंड। ओके फ्रेंड्स, तो आज के लिए इतना ही। Bye bye, take care.